हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का एक और नए वीडियो में स्वागत है। साथियों, राजनीति विज्ञान या नागरिक शास्त्र के अध्यायवार प्रैक्टिस सेट नंबर 21 के अंतर्गत हम लेकर के आए हैं आप सभी के लिए संसदीय तथा अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली से संबंधित सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों का ये प्रैक्टिस सेट, जो आप सभी की आगामी परीक्षाओं जैसे TGT, PGT, LT grade, GIC प्रवक्ता, government degree college, assistant professor, केंद्रीय विद्यालय संगठन, डी ट्रिपल एस बी और यूजीसी नेट जेआरएफ परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी और महत्वपूर्ण है। साथियों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें आगे की तैयारी फ्री ऑफ कॉस्ट जारी रखने के लिए। तो आइए साथियों, शुरू करते हैं आज का ये topic wise practice set number 21 और देख लेते हैं इस प्रैक्टिस सेट का पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है दोस्तों, संसदीय प्रणाली का सर्वप्रथम बीजारोपण कहाँ हुआ? ऑप्शन ए ब्रिटेन में, ऑप्शन बी भारत में, ऑप्शन सी संयुक्त राज्य अमेरिका में और ऑप्शन डी कनाडा में। राइट आंसर होगा आप सभी के लिए ऑप्शन नंबर ए, संसदीय प्रणाली का सर्वप्रथम बीजारोपण, या कह सकते हैं संसदीय प्रणाली का जनक ब्रिटेन को माना जाता है। तो right answer option number A बनेगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, संसदीय शासन प्रणाली में वास्तविक कार्यपालिका शक्ति निहित होती है। ऑप्शन ए सर्वोच्च न्यायालय में, ऑप्शन बी राज्य के प्रधान में, ऑप्शन सी संसद में और ऑप्शन डी मंत्रिमंडल में। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, संसदीय शासन प्रणाली में वास्तविक कार्यपालिका की शक्ति मंत्रिमंडल में निहित होती है। अगला प्रश्न है, संसदीय शासन प्रणाली में मंत्रिमंडल की बैठक बुलाने की शक्ति किसके पास होती है? ऑप्शन ए राष्ट्रपति के पास, ऑप्शन बी प्रधानमंत्री के पास, ऑप्शन सी लोकसभा अध्यक्ष के पास और ऑप्शन डी उपराष्ट्रपति के पास। राइट आंसर होगा आप सभी का ऑप्शन नंबर बी, संसदीय शासन प्रणाली में मंत्रिमंडल की बैठकें बुलाने का अधिकार या शक्ति जो है वो प्रधानमंत्री के पास ही होती है। साथियों, जितनी भी प्रैक्टिस सेट आप सभी को चैनल के माध्यम से कराई गई है, अगर उन सभी प्रैक्टिस की और थ्योरेटिकल क्लासेस जो हैंड रिटन नोट्स से पढ़ाए गए हैं उनके पीडीएफ आप प्राप्त करना चाहते हैं तो उसके लिए हमने डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक डाल दिया है। उस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करें, वहां से आप सभी प्रैक्टिस सेट को डाउनलोड कर सकते हैं और हैंड रिटन नोट्स जितनी भी क्लासें आप सभी लोगों के लिए अपलोड की गई चैनल पर सभी के फ्री ऑफ कॉस्ट प्राप्त कर सकते हैं। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है, आप सभी लोग जरूर वहां पर जुड़ें और free of cost study material आपको वहां पर समय-समय पर मिलता रहेगा। चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न किन देशों में संसदीय शासन प्रणाली है? Option A Canada, option B Japan, option C दक्षिण अफ्रीका, ऑप्शन डी उपयुक्त सभी।
Right answer option number D है दोस्तों, कनाडा, जापान, दक्षिण अफ्रीका, भारत, ब्रिटेन आदि देशों में सभी जगह संसदीय शासन प्रणाली देखने को मिलती है। अगला प्रश्न है, किसने कहा है कि प्रधानमंत्री मंत्रिमंडल के निर्माण, जीवन और अंत में केंद्रीय स्थिति रखता है? Option A Garner, option B Dicey, option C Laski और ऑप्शन डी उपयुक्त में से कोई नहीं। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। लास्की महोदय कहते हैं कि प्रधानमंत्री मंत्रिमंडल के निर्माण का जीवन और अंत में केंद्रीय स्थिति रखता है। अगला प्रश्न है, संसदीय शासन व्यवस्था में मंत्रिमंडल किसके प्रति उत्तरदायी होता है? ऑप्शन ए व्यक्तिगत होता है, ऑप्शन बी सामूहिक होता है, ऑप्शन सी ए और बी दोनों, ऑप्शन डी ना तो ए ना ही बी। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, ए और बी दोनों। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है दोस्तों, अध्यक्षात्मक शासन व्यवस्था में मंत्रिमंडल उत्तरदायी होता है। ऑप्शन ए संसद के प्रति, ऑप्शन बी जनता के प्रति, ऑप्शन सी राष्ट्रपति के प्रति, ऑप्शन डी उपयुक्त में से कोई नहीं। Right answer option number C होगा, अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली में मंत्रिमंडल जो है राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होता है। और साथियों, अध्यक्षात्मक शासन व्यवस्था का सर्वश्रेष्ठ उदाहरण संयुक्त राज्य अमेरिका में देखने को मिलता है। अगला प्रश्न है, अध्यक्षात्मक सरकार की व्यवस्था कहाँ विद्यमान है? ऑप्शन ए भारत में, ऑप्शन बी कनाडा में, ऑप्शन सी ग्रेट ब्रिटेन में, ऑप्शन डी संयुक्त राज्य अमेरिका में। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, संयुक्त राज्य अमेरिका में अध्यक्षात्मक सरकार की व्यवस्था विद्यमान है, जबकि भारत, ब्रिटेन और कनाडा में जो है संसदीय शासन प्रणाली देखने को मिलती है। अगला प्रश्न है दोस्तों, अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली कार्यरत है। ऑप्शन ए शक्तियों के पृथक्करण पर, ऑप्शन बी शक्तियों के केंद्रीकरण पर, ऑप्शन सी ए और बी दोनों पर, ऑप्शन डी उपयुक्त किसी पर नहीं। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली जो है वो शक्तियों के पृथक्करण सिद्धांत पर आधारित है। अगला प्रश्न है दोस्तों, संसदीय शासन प्रणाली किस पर निर्भर है? ऑप्शन ए मौलिक अधिकारों पर, ऑप्शन बी नागरिकों द्वारा निर्मित समूहों पर, ऑप्शन सी एक दलीय प्रणाली पर, ऑप्शन डी राजनीतिक दलों पर। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, राजनीतिक दलों पर संसदीय शासन प्रणाली निर्भर है। अगला प्रश्न है, संसदीय सरकार में सर्वोच्च स्थिति किसे प्राप्त होती है? ऑप्शन ए संसद को, ऑप्शन बी प्रधानमंत्री को, ऑप्शन सी उच्चतम न्यायालय को, ऑप्शन डी उपयुक्त में से किसी को नहीं। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, संसदीय सरकार में सर्वोच्च स्थिति संसद को प्राप्त होती है। अगला प्रश्न है, संसदीय सरकार का सफलतापूर्वक कार्य करना निर्भर करता है। ऑप्शन ए एक दलीय प्रणाली पर, ऑप्शन बी दो दलीय प्रणाली पर, ऑप्शन सी बहुदलीय प्रणाली पर, ऑप्शन डी दलविहीन प्रणाली पर। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, संसदीय सरकार का सफलतापूर्वक कार्य करना दो दलीय प्रणाली पर निर्भर होता है, जबकि भारत में बहुदलीय प्रणाली व्यवस्था देखने को मिलती है। अब आप सभी लोगों के लिए एक प्रश्न है कि दलविहीन प्रणाली की कल्पना भारत में किसके द्वारा की गई थी, उनका नाम कमेंट करके बताना है और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से बार-बार प्रश्न आप सभी के एग्जाम में पूछे गए हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, संसदीय व्यवस्था के अंतर्गत विधानमंडल के मंच पर किसी मंत्री के प्रस्ताव को पराजित हो जाने की दशा में क्या होता है? ऑप्शन ए, सरकार एक साधारण अविश्वास प्रस्ताव की प्रतीक्षा करती है। ऑप्शन बी, प्रधानमंत्री द्वारा संबंधित मंत्री को डांटा जाता है। ऑप्शन सी, मंत्री को त्यागपत्र देने के लिए बाध्य किया जाता है और ऑप्शन डी, संपूर्ण मंत्रिपरिषद त्यागपत्र दे देती है। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, संपूर्ण मंत्रिपरिषद जो है वो त्यागपत्र दे देती है। अगला प्रश्न है दोस्तों, संसदीय शासन में प्रधानमंत्री निम्न में से कौन सा कार्य करता है? ऑप्शन ए, मंत्रिपरिषद के बीच समन्वय स्थापित करना। ऑप्शन बी, मंत्रियों के विभागों का वितरण करना। ऑप्शन सी, मंत्रिमंडल की बैठकों की अध्यक्षता करना। ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी कार्य प्रधानमंत्री महोदय के द्वारा किए जाते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, छाया मंत्रिमंडल का गठन निम्न में से कहां पर होता है? ऑप्शन ए संयुक्त राज्य America, option B Bharat, option C Switzerland और option D Britain. Right answer होगा ऑप्शन नंबर डी, छाया मंत्रिमंडल का गठन ब्रिटेन में होता है। अगला प्रश्न है, अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली और संसदीय शासन प्रणाली के पारस्परिक संलयन का सबसे अच्छा उदाहरण कौन सा है? Option A Switzerland, option B Canada, option C France, option D Germany. Right answer होगा ऑप्शन नंबर सी फ्रांस। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्न में से कौन सी विशेषता संसदीय शासन की है? ऑप्शन ए अनिश्चित कार्यकाल, ऑप्शन बी सामूहिक और व्यक्तिगत उत्तरदायित्व, ऑप्शन सी गोपनीयता और ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी जो हैं संसदीय शासन की विशेषताएं हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से किन देशों में अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली है? ऑप्शन ए संयुक्त राज्य America, option B Switzerland, option C Sri Lanka और ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी जगह पर अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली है, जबकि स्विट्जरलैंड एक ऐसा देश है जहां पर प्रत्यक्ष लोकतंत्र पाया जाता है। अगला प्रश्न है, किस प्रकार के शासन में कार्यपालिका सीधे जनता के प्रति उत्तरदायी होती है? तो right answer option number A होगा, अध्यक्षात्मक शासन व्यवस्था में कार्यपालिका सीधे जनता के प्रति उत्तरदायी होती है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है, किस प्रकार के शासन में एकल कार्यपालिका को व्यवस्थापिका को भंग करने का अधिकार नहीं होता है? ऑप्शन ए संसदात्मक सरकार में, ऑप्शन बी अध्यक्षात्मक सरकार में, ऑप्शन सी परिसंघीय सरकार में और ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी अध्यक्षात्मक सरकार में। अगला प्रश्न है, राष्ट्रपति प्रणाली की सरकार सर्वप्रथम कहाँ बनी थी? ऑप्शन ए ब्रिटेन में, ऑप्शन बी फ्रांस में, ऑप्शन सी संयुक्त राज्य अमेरिका में, ऑप्शन डी नाइजीरिया में।
राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, संयुक्त राज्य अमेरिका में राष्ट्रपति प्रणाली की सरकार सर्वप्रथम बनी थी। अगला प्रश्न है, संसदीय सरकार में मंत्री अपने त्यागपत्र में किसे संबोधित करते हैं? ऑप्शन ए प्रधानमंत्री को, ऑप्शन बी राष्ट्रपति को, ऑप्शन सी लोकसभा अध्यक्ष को, ऑप्शन डी उपराष्ट्रपति को। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी राष्ट्रपति को। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है दोस्तों, अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली में राष्ट्रपति को कौन पदच्युत करता है? ऑप्शन ए सर्वोच्च न्यायालय, ऑप्शन बी संसद के उच्च सदन के द्वारा, ऑप्शन सी केवल महाअभियोग के द्वारा, ऑप्शन डी उपयुक्त में से कोई नहीं। राइट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर सी केवल महाअभियोग के द्वारा। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली के लिए कौन सा सही है? ऑप्शन ए कार्यपालिका व्यवस्थापिका के प्रति उत्तरदायी होती है, ऑप्शन बी कार्यपालिका व्यवस्थापिका से स्वतंत्र होती है, ऑप्शन सी कार्यपालिका न्यायपालिका के प्रति उत्तरदायी होती है और ऑप्शन डी व्यवस्थापिका कार्यपालिका के प्रति उत्तरदायी होती है। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी कार्यपालिका व्यवस्थापिका के प्रति व्यवस्थापिका से स्वतंत्र होती है। अगला प्रश्न है, किसे संसद को संसद को जननी कहा जाता है? ऑप्शन ए संयुक्त राज्य अमेरिका की संसद को, ऑप्शन बी ब्रिटेन की संसद को, ऑप्शन सी फ्रांस की संसद को और ऑप्शन डी भारतीय संसद को। Right answer option number B बनेगा, ब्रिटेन की संसद को विश्व की संसदों की जननी कहा जाता है। अगला प्रश्न है, संसदीय प्रणाली में मंत्रिमंडल को जनमत के प्रति बहुत सचेत रहना पड़ता है, यह कथन किसका है? Option A professor Laski, option B Munro, option C professor Dicey, option D Ramsey Muir. Right answer होगा option number C professor Dicey का स्टेटमेंट है कि संसदीय प्रणाली के मंत्रिमंडल को जनमत के प्रति बहुत सचेत रहना पड़ता है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है, निम्न में कौन विचारक अध्यक्षीय शासन प्रणाली को निरंकुश, गैर जिम्मेदार एवं खतरनाक कहता है? Option A Bezhart, option B Abraham Lincoln, option C professor Laski, option D Adams. Right answer होगा ऑप्शन नंबर ए बेजहार्ट महोदय अध्यक्षीय शासन प्रणाली को निरंकुश, गैर जिम्मेदार एवं खतरनाक कहते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली के प्रमुख गुण कौन से हैं? ऑप्शन ए शासन में कुशलता, ऑप्शन बी प्रशासन की एकता, ऑप्शन सी शासन में स्थायित्व, ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। Right answer option number D होगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, संसदीय शासन प्रणाली में मंत्री परिषद व्यवस्थापिका के माध्यम से उत्तरदायी होती है। ऑप्शन ए राज्य के प्रति, ऑप्शन बी जनता के प्रति, ऑप्शन सी राष्ट्रपति के प्रति, ऑप्शन डी सरकार के प्रति। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी जनता के प्रति। अगला प्रश्न है दोस्तों, किस शासन व्यवस्था में कार्यकारिणी विधानमंडल के प्रति उत्तरदायी होती है? ऑप्शन ए जनतंत्र, ऑप्शन बी राजतंत्र, ऑप्शन सी अध्यक्षात्मक, ऑप्शन डी संसदात्मक। Right answer option number D होगा, संसदात्मक शासन व्यवस्था में कार्यकारिणी विधानमंडल के प्रति उत्तरदायी होती है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, संसदीय सरकार में राजा अध्यक्ष होता है। ऑप्शन ए निर्वाचित व्यक्ति, ऑप्शन बी वंशानुगत व्यक्ति, ऑप्शन सी ए और बी दोनों, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। संसदीय सरकार में जो राजा अध्यक्ष होता है या राज्य का अध्यक्ष होता है वो निर्वाचित व्यक्ति भी हो सकता है। जैसे भारतीय परिप्रेक्ष्य में देखा जाए तो राष्ट्रपति निर्वाचित होता है और वंशानुगत व्यक्ति भी हो सकता है। इस परिप्रेक्ष्य में ब्रिटेन एक सर्वश्रेष्ठ उदाहरण है। तो इस प्रकार प्रश्न का right answer option number C बनेगा। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है, संसदीय सरकार का सबसे महत्वपूर्ण लक्षण है। ऑप्शन ए संसद की संप्रभुता, ऑप्शन बी कार्यपालिका का विधायिका के प्रति सामूहिक उत्तरदायित्व, ऑप्शन सी विधि का शासन, ऑप्शन डी बहुमत का शासन। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, संसदीय सरकार का सबसे महत्वपूर्ण लक्षण कार्यपालिका का विधायिका के प्रति सामूहिक उत्तरदायित्व है। अगला प्रश्न है दोस्तों, अध्यक्षात्मक शासन व्यवस्था के अंतर्गत मंत्रिमंडल के सदस्य होते हैं। ऑप्शन ए व्यवस्थापिका के दोनों सदनों से लिए जाते हैं, ऑप्शन बी लोकप्रिय सदन के लिए होते हैं, ऑप्शन सी किसी भी सदन के सदस्य नहीं होते हैं, ऑप्शन डी मंत्री बनने के पश्चात व्यवस्थापिका के सदस्य बन जाते हैं। Right answer option number C होगा, किसी भी सदन के सदस्य नहीं होते हैं। अगला प्रश्न है, संसदीय प्रणाली में वास्तविक शक्ति किसमें निहित होती है? ऑप्शन ए सिविल सर्वेंट्स में, ऑप्शन बी राष्ट्रपति में, ऑप्शन सी मंत्रिमंडल में और ऑप्शन डी संसद में। Right answer option number C होगा। संसदीय शासन प्रणाली में वास्तविक शक्ति जो होती है वो मंत्रिमंडल में निहित होती है। अगला प्रश्न और आज के वीडियो का अंतिम प्रश्न है दोस्तों, और अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो देख लेते हैं, अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली में वास्तविक सत्ता निहित होती है। ऑप्शन ए नौकरशाही में, ऑप्शन बी राष्ट्रपति में, ऑप्शन सी प्रतिनिधि सभा में, ऑप्शन डी सीनेट में। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली में वास्तविक सत्ता जो निहित होती है वो राष्ट्रपति में निहित होती है। तो साथियों ये था आज का वीडियो जिसके अंतर्गत हमने संसदीय और अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली से जुड़े हुए महत्वपूर्ण प्रश्नों को प्रैक्टिस सेट के रूप में आप सभी के साथ डिस्कस किया है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को इंक्लूड किया गया था इस प्रैक्टिस सेट में। उम्मीद करते हैं आप सभी को ये प्रैक्टिस सेट अच्छा लगा होगा और आपके एग्जाम की दृष्टि से हेल्पफुल साबित होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो दोस्तों में शेयर करें और लाइक करें, जिससे हमें मोटिवेशन मिले आपके लिए और बेहतर करने का। वीडियो को शेयर करने के साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें, जिससे हमारे द्वारा अपलोड की गई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और आप फ्री ऑफ कॉस्ट तैयारी बेहतर तरीके से करते रहें। आज की वीडियो में बस इतना ही। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए सभी साथियों को तहे दिल से शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए सभी साथियों को जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। आप सभी साथियों का दिन शुभ हो।